जहां पहले कश्मीर से सेल्फ रूल की बातें सुनने को मिलती थी, फिर उसके बाद ऑटोनॉमी की बातें भी सुनने को मिली, फिर कुछ पार्टियों का अपना अपना भी राग अलापना रहता था, लेकिन पिछले साल 5 अगस्त 370 खत्म होने के बाद ये राग कुछ देर बंद रहा। अब एक बार फिर से जब पॉलिटिकल हवाएं चलना शुरू हुई हैं तो अब Gupkar Declaration की बातें भी सुनने को मिल रही हैं। अब आखिरकार ये Gupkar Declaration क्या है, जिसे भाजपा के प्रधान रविंदर रैना ये कहते हैं कि ये पाकिस्तान के साथ बुना हुआ एक जाल है और पाकिस्तान की तरफ से भी इसे सपोर्ट किया गया है। हालांकि सपोर्ट आने के बाद नेशनल कॉन्फ्रेंस के प्रधान फारूक अब्दुल्ला का भी कुछ कहना है, लेकिन जम्मू इस Gupkar Declaration को किस तरह से लेता है उसी सब पे बात करने के लिए आज मेरे साथ मौजूद हैं Ashok Gupta जी, जो कि Jammu Kashmir डोगरा फ्रंट शिवसेना से प्रधान हैं और लगातार इस चीज़ के ऊपर उनकी तरफ से प्रदर्शन भी किया गया है जो ये Gupkar Declaration की बात कश्मीर के अंदर चल रही है। अशोक जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। अशोक जी, Gupkar Declaration को आप क्या समझते हैं, क्या है क्या ये Gupkar Declaration?
370 की समाप्ति और 35 ए का खात्मा और राजनीतिक जमीन नीचे से खिसक जाने के उपरांत एक नया Shagufa जो देने का प्रयास किया जा रहा है, उसका नाम गुपकार है। 1996 के अंदर जिन लोगों ने जबरदस्त बहुमत था, 56 सीटें थी उनके पास, अगर कोई विषय था, कोई ऐसे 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 मन के अंदर उनका ये विचार आने का प्रयास हुआ कि मुझको ऑटोनॉमी चाहिए, ऑटोनॉमी के विषय के अंदर क्या विधानसभा के अंदर पास करके कॉन्स्टिट्यूशन के माध्यम से चलते हैं ना हम। मैक्सिमम रिप्रेजेंटेशन अगर नेशनल कॉन्फ्रेंस के लोगों को मिली तो 57 सीट्स थी, इससे ज़्यादा सीटें कभी नहीं आई। क्या विधानसभा के अंदर पास करके क्या वो गुपकार, उस समय की ये घटना नहीं घटी थी 370 को हटाने वाली, तो क्या ऑटोनॉमी के विषय के अंदर कोई रेजोल्यूशन पास करके दिल्ली भेजने का हमने प्रयास करा? नहीं करा। इस सब मैं कहना चाहता हूं, ये लोगों को मूर्ख बनाने का प्रयास है। गुपकार के विषय के अंदर मैं, मैं प्रश्न करना चाहता हूं। नेशनल कॉन्फ्रेंस कहती है ऑटोनॉमी, पीडीपी कहती है सेल्फ रूल, ये दोनों भिन्नताएं हैं। और कांग्रेस पार्टी श्रीमान मीर साहब जो उस मीटिंग के अंदर थे, मैं प्रश्न करने का प्रयास करना चाहता हूं, क्या देश के अंदर दो प्रधानमंत्री 370 रहने के उपरांत और 35 से अगर रह जाती है तो कांग्रेस पार्टी उसको मानने को तैयार है?
ये उत्तर और ये प्रश्न मैं कांग्रेस पार्टी के पास छोड़ने का प्रयास करना चाहता हूं,
Gupkar Declaration जिसके बारे में आप कह रहे हैं कि Shagufa है, क्योंकि ठीक 370 की अगर हम बात करें, जब नेशनल कॉन्फ्रेंस के लीडर्स बाहर आए, उनकी डिटेंशन ख़त्म हुई, तो बाहर आते साथ ही उन्होंने स्टेटहुड की बात की, फोर जी रिस्टोरेशन की बात की, उन्होंने 370 और पैंतीस ए के बारे में एक लफ्ज़ नहीं बोला। उसके बाद जब ये सभी पार्टियां इकट्ठी होती हैं, अब Gupkar Declaration की बात की जाती है, जिसे भाजपा कहती है कि ये पाकिस्तान के साथ बुना हुआ एक जाल है। एक मिनट के लिए मान लेते हैं जो भाजपा कह रही है कि ये पाकिस्तान के साथ बुना हुआ जाल है, क्या भाजपा ने भी तो इन्हीं पार्टियों के साथ सरकार साझा की है? उस टाइम पाकिस्तान याद नहीं आता?
क्योंकि उस समय सत्ता याद आती है। लेकिन इसके लिए पूरे के पूरे भारतीय जनता पार्टी को दोषी करार देना, मैं उसके आगे बढ़कर के एक और प्रश्न करना चाहता हूं। अगर पाकिस्तान याद आता है तो बुरहान वानी के विषय के अंदर कहे गए शब्दों के विषय के अंदर आज कोई उत्तर देने का प्रयास क्यों नहीं करना चाहता? एक औरत ने तो यहां तक कह दिया था कि तिरंगा झंडा उठाने वाले कंधे नहीं रहेंगे। आज जो कुछ लोग इस विषय के अंदर ये कहने का प्रयास करना चाहते हैं कि नहीं हमें पाकिस्तान चाहिए, नहीं हमें दिल्ली चाहिए, केंद्रीय सरकार के अंदर बैठ करके उनके परिवार के लोग जब सत्ता संभालते थे तब दिल्ली चाहिए थी, आज नहीं चाहिए। क्यों? आज सत्ता नहीं है, और जब सत्ता नहीं है तब गुपकार याद आता है। एक गुपकार रोड है। मैं तो पहले यह प्रश्न करने का प्रयास करना चाहता हूं, उसका नाम गुपकार क्यों है? और उस गुपकार के अंदर जम्मू के विषय के अंदर कहने वाले शब्दों का उच्चारण क्या है? और यहां की लीडरशिप जो स्पेशली कांग्रेस के विषय के अंदर बात करने का प्रयास करना चाहता हूं, वो सहमत है Jammu Kashmir के अंदर दो प्रधानमंत्री, एक दिल्ली के अंदर बैठा हुआ प्रधानमंत्री और एक जम्मू के अंदर बैठा हुआ प्रधानमंत्री, क्योंकि इनकी आवाज के अंदर ऑटोनॉमी शब्द जो बार बार ये कहने का प्रयास करना चाहता है कि देश के अंदर दो प्रधानमंत्री होंगे, उसको मानने को तैयार है कांग्रेस पार्टी? ये उनको विचार करना है। और जम्मू के अंदर अगर दो प्रधानमंत्री के नाम से चुनाव लड़ा जाएगा खून कहाँ पहुंचेगा, इसके विषय के अंदर भी यहाँ की लीडरशिप को उत्तर देने का प्रयास करना होगा।
Gupkar Declaration जिससे कि, जैसे आपने कहा है कि Shagufa है, जिससे कि सिर्फ बेवकूफ़ बनाया जा रहा है आम लोगों को, जो कि हमेशा कश्मीर की लीडरशिप करती आई है, क्या Gupkar Declaration किसी तरह से चैलेंज कर सकता है, अ, सुप्रीम कोर्ट में 370 और 35 ए की वापसी को? क्योंकि ये, ये आम कश्मीरी को पता होना चाहिए कि जिस
तीन सौ तीन सौ सत्तर को तोड़ना कैसे तोड़ा गया? पाँच सौ चौवालीस सीटें पार्लियामेंट के अंदर हैं, वहाँ एक बिल लाया गया श्रीमान गृह मंत्री के माध्यम से, और बिल लाने के उपरांत उस पर वोटिंग हुई, जिसमें सबसे बड़ी पार्टी कांग्रेस पार्टी थी, जिसमें फारूक अब्दुल्ला भी थे, जिसमें, अ, पीडीपी भी थी।
हम्म,
वहाँ वोटिंग हुई, पार्लियामेंट के अंदर पास कर दिया गया। फिर इसको ले गए अपर हाउस के अंदर, वहां भी पास हो गया। तो एक नियमावली के अनुसार ये तय हो गया कि तीन सौ सत्तर पैंतीस ए को पार्लियामेंट ने हटा दिया। कुछ लोग गए सुप्रीम कोर्ट के अंदर, निरस्त हो गया। मैं पूछना चाहता हूं, गुपकार के विषय के अंदर तीन सौ सत्तर को लाने और पैंतीस ए को लाने की बातें की जा रही हैं। अभी चौदह तारीख को पार्लियामेंट लगने वाला है। पीडीपी नेशनल कॉन्फ्रेंस एक बिल लाए, संविधान के अनुसार अगर हमको चलने का प्रयास करना होगा, अगर कश्मीरियों को मूर्ख नहीं बनाना है, पार्लियामेंट के अंदर लाएं, और अगर ज्यादा सीटें इनके पास होंगी, बहुमत होगा, तो तीन सौ सत्तर और पैंतीस को फिर लागू कर दिया जाएगा। अगर नहीं होगी फिर ये लागू हो नहीं सकता। फिर मूर्ख बनाने की बात हमेशा हम करते हैं, और तभी कहता हूं मैं शब्द Shagufa, एक कश्मीरियों को एक Shagufa दिया जा रहा है ताकि इसे एक दो वर्ष और काटने का हम प्रयास कर पाएं, और कुछ नहीं है।
जब भी इस तरह के शगुफे सामने आते हैं, बिल्कुल आखिरी सवाल करूंगा अशोक जी, पाकिस्तान अपनी पूरी सपोर्ट दिखा देता है कि भाई इन पार्टीज़ को, और इन पार्टीज़ को एक सहारा सा मिल जाता है कि पाकिस्तान जो कि लगातार 370 और 35 ए की मुखालफत कर रहा है, उनका सपोर्ट भी आ गया।
वो इसलिए कि पाकिस्तान की कमर को तोड़ दिया गया है, एक सौ छप्पन मिलिटेंटों को मार दिया गया है, जिसके सहारे पर पाकिस्तान काम करना चाहता था, जिसके सहारे को लेकर के हुर्रियत के नेता और पीडीपी के अंदर के समर्थन की बातें, अब उनकी रीढ़ की हड्डी टूट गई है। उनके बड़े-बड़े दिग्गज पहलवान जो पाकिस्तान ने वहां मुकर्रर करे थे, उनको मार दिया गया है। लेकिन मैं इसको दूसरे शब्दों के अंदर वर्णन करने का प्रयास करना चाहता हूं।
तीन सौ सत्तर थी यहाँ, पैंतीस से भी था, जम्मू की जनता को दिया क्या? मैं एक एग्जाम्पल जेके बैंक को लेकर के आगे बढ़ने का प्रयास करना चाहता हूं। दस सौ तेईस शाखाएं पूरे हिंदुस्तान के अंदर जेके बैंक की हैं, ठीक है जी। लगभग बारह हजार इंप्लॉय उसके अंदर है। तीन सौ सत्तर पैंतीस ये वहां था। जम्मू के बच्चे कितने थे? आज जो कांग्रेस की लीडरशिप है उनसे प्रश्न करना चाहता हूं, अगर तीन सौ सत्तर की समाप्ति हो गई या उस समय तीन सौ सत्तर था, तो तीन सौ सत्तर के अंदर जम्मू के बच्चों की पार्टिसिपेशन लगभग कितनी थी? वो नाम मात्र कुछ एक पर, कुछ परसेंटेज के हिसाब से थी, बाकी सारे बच्चे कश्मीर के थे। फिर तीन हजार बच्चे यहां लगाए गए, बैकडोर अपॉइंटमेंट की गई। वो बैकडोर अपॉइंटमेंट किसने करी? वो जो बंदा जिसने बैकडोर अपॉइंटमेंट करी वो आज जेल के अंदर है, जिसको उस समय का चेयरमैन। मैं प्रश्न करना चाहता हूं, तीन सौ सत्तर से जम्मू को क्या लाभ हुआ, पैंतीस ए का जम्मू को क्या लाभ हुआ और पैंतीस ए का कश्मीर को क्या लाभ हुआ? जितने पैसे तीन हजार बैकडोर अपॉइंटमेंट्स के अंदर लेकर के लगाए गए, आज उस परवेज को पकड़ करके अंदर है, उसकी इंक्वायरी है, और इस इंक्वायरी के अंदर जेके बैंक के अंदर क्या क्या घटनाएं घटी। एक वित्त मंत्री, उसका बेटा 177.3 करोड़ रुपीस खड्ड जो उसकी नहीं थी, जो खड्ड को वित्त मंत्री के प्रभाव के कारण उस समय के डिप्टी कमिश्नर ने, वो भी जांच का विषय है, वो डिप्टी कमिश्नर है कौन जिसने खड्ड को अलाट कर दिया उसके नाम से, और उसकी गारंटी जेके बैंक के अंदर दी गई। उसमें वे माल के अंदर कोई सामान खरीदा गया, कोई दुबई के अंदर खरीदा गया, कुछ बाहर एक टूर्नामेंट भी हुई, ए, एक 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 फिल्म के अंदर जो है एक उसमें भी पैसे लगाए गए जिसमें वो वो, वो, वो स्पॉन्सरशिप दी गई। पैसा जेके बैंक का, पैसा जम्मू की जनता का, जेके बैंक है किसका? ग्यारह सौ करोड़ रुपया घाटा हो गया उसके अंदर और पैसे शेयर होल्डर के चले गए। मैं सिर्फ गुपकार वालों से ये प्रश्न करना चाहता हूं, मुंबई के अंदर किस किसने होटल बनाया है जेके बैंक के पैसे से? ये प्रश्न चिन्ह लगा रहा हूं, उसका उत्तर देना चाहिए। ये गुपकार है, ये इकट्ठापन है, ये सोच है कि एक जेके बैंक जम्मू की जनता का था, पैसा Jammu Kashmir की जनता का था, किस तरह से लुटाया गया, किस तरह से उसको खर्चा गया, किस तरह से अपनी जेबों को भरा गया, किस तरह से जिस अनएम्प्लॉयमेंट के विषय को लेकर के हम लड़ने का प्रयास करना चाहते हैं, ये अनएम्प्लॉयमेंट यूथ है जिसके कारण उन्होंने बंदूक उठाई। मैं प्रश्न करना चाहता हूं, तीन हजार बच्चों से इलीगल बैकडोर अपॉइंटमेंट करके उससे पैसे खा लिए गए।
और उसके बाद भी हम अब गुपकार के विषय के अंदर बात करने का प्रयास करना चाहते हैं। क्या मिला जम्मू वालों को? माता वैष्णो देवी के अंदर आने वाले टूरिस्ट की संख्या एक बार दो दो करोड़ से ज़्यादा थी। पत्नीटॉप को क्या मिला? पहलगाम को क्या मिला? 1.8 करोड़। पत्नीटॉप आठ करोड़। श्रीनगर और छोटा से एक एक स्थल, टूरिस्ट स्पॉट, चार करोड़। जम्मू के ने 1.48। अरे, हमको बराबरी पर तो लाओ। मैं इसलिए राज्यपाल महोदय से कहने का प्रयास करना चाहता हूं। अरे, श्रीमान मोदी जी का भाषण था, मैं भी वहां था स्टेडियम के अंदर। ये आपके साथ जो जातियां हो रही हैं, भेदभाव हो रहा है, ये समाप्त करने का समय आ गया है। आ गया ना, एक वर्ष हो गया, समाप्त करो भाई। हमको पहले जम्मू के अंदर कितने हॉस्पिटल हैं, आज कोविड का समय है, श्रीनगर के अंदर ग्यारह, जम्मू के अंदर कितने हैं? अरे बराबर तो ले आओ, हमको उस बराबरी के अंदर लाओगे ना, ग्यारह हमारे भी बनाओगे, उसके बाद बराबरी दोगे, भाई दो वहां खुल के दो यहां, तेरह तेरह हो जाएंगे। लेकिन उसके विषय के अंदर कोई बात करने का प्रयास नहीं करना चाहता। उस गुपकार के अंदर जम्मू की रिप्रेजेंटेशन क्या है? उस गुपकार के अंदर आज जो कुछ लोग ये कहने का प्रयास करना चाहते हैं ये पाकिस्तानी है, ये कहने से नामात्र हमारी व्यवस्था की पालना नहीं होने वाली है भाई। हमको कुछ करने का प्रयास करना होगा। पच्चीस सीटें जम्मू की जनता ने दी, आपको अपने हाथों पर उठा करके ऊंचा करा, लेकिन आज अगर हम जम्मू के विषय के अंदर विचार नहीं करेंगे, उसको बराबरी पर नहीं लाएंगे, भेदभाव समाप्त नहीं करेंगे, शुक्र है परमात्मा का आज विजिलेंस के माध्यम से कुछ कार्यक्रम प्रारंभ हो गए। शुक्र है परमात्मा का। ये जो ये जो एक लो पुरुष कहते हैं इसको, अब लो पुरुष के विषय के अंदर तब पता चलेगा जब का, कार्यशैली आएगी सामने। इसलिए मैं कहने का प्रयास करना चाहता हूं, जितने भी भ्रष्टाचार, पहले भाषण के अंदर कहा माननीय उपराज्यपाल महोदय ने, भ्रष्टाचार मुक्त Jammu Kashmir. अब देखना चाहता हूं भ्रष्टाचार कब समाप्त होगा और उसके अंदर हम इतना योगदान दे पाएंगे, हम देंगे, लेकिन भ्रष्टाचार के विषय पर हम रगड़ा देने का प्रयास करना चाहते हैं गुपकार वालों को। और आज भ्रष्टाचार के विषय को लेकर के जम्मू के साथ भेदभाव कम हो, जम्मू के लोगों का अधिकार मिलना पाए, जम्मू के लोगों की आवाज को सुना जाए, और सिर्फ पाकिस्तानी कहने से बातें नहीं बनेगी, जम्मू के लोगों का भला करना पड़ेगा, फिर जम्मू के लोग आपके विषय के अंदर विचार करेंगे। और पाकिस्तानी शब्द इतना मुश्किल सा समय है, ये बुरहान वानी के समय भी हुआ था, कुछ लोगों को उसके विषय के अंदर भी विचार करना होगा। और इसलिए मैं स्पष्ट करना चाहता हूं, राष्ट्रवादी ताकतें हमेशा ऊंची चलेंगी। राष्ट्रवादी ताकतें, हमारे देश के प्रधानमंत्री ने जो शब्दों का उच्चारण करा है, देश पहले, सर्वप्रथम देश, पार्टीवाद के अंदर। और उस नारे को लेकर के आज देश की जनता को चलना होगा, अपनी अपनी आवाज को समाप्त करना होगा और देश के विषय के अंदर विचार करते हुए Jammu Kashmir एक निशान एक प्रधान, और वो जो निशान और प्रधान के विषय के अंदर बात करने वाले श्रीमान मुखर्जी, अरे यार उसकी कोई जगह तो बना दे हम, एक बहुत बड़ी कुर्बानी लगी है, उस कुर्बानी के विषय को सही मानों में एक रूपरेखा दे करके, जिसने हमारे को परमिट हटाया था, मैं ऋणी हूं उस इंसान का जिसने जम्मू के अंदर परमिट व्यवस्था को समाप्त करा अपनी जान दे करके। किन लोगों ने मारा, किन लोगों ने उसको कहाँ रखा, वो हत्या है। आजकल आ रहा है ना वो, वो एक फिल्म स्टार, हत्या है कि क्या है, और उसके विषय के अंदर भी मांग करने का प्रयास करना चाहता हूं कि लोगों ने उसको मारा है, उसकी जांच होनी चाहिए, उनको पकड़ करके जेलों के अंदर बंद करना चाहिए।
बहुत बहुत शुक्रिया अशोक जी बात करने के लिए, धन्यवाद।
धन्यवाद भाई साहब आपका, धन्यवाद,
Ashok Gupta जी हमारे साथ बात कर रहे थे और Gupkar Declaration जिसे उन्होंने Shagufa कहा है, एक बार फिर से आम इनोसेंट कश्मीरियों को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि 370 और 35 ए को Gupkar Declaration किसी तरह से भी चैलेंज नहीं करता है। बस ये एक Shagufa है और इसे आप मुंगेरी लाल के हसीन सपने भी कहें तो वो भी कम नहीं होगा। फिलहाल आप लोग देखते रहें JK media, हम आपको इसी तरह से हर खबर के साथ अपडेट करते रहेंगे। धन्यवाद, जय हिंद।
धन्यवाद आपका।